दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, कोई कितना भी मांगे लेकिन अपने घर की ये चीज़ें किसी को दान में नहीं देना चाहिए। कौन सी वे चीज़ें हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। दोस्तों, chanakya neeti की माने तो प्रत्येक व्यक्ति के ग्रह की स्थिति अलग-अलग होती है। हर व्यक्ति के अंदर अलग प्रकार की ऊर्जा का वास होता है। दोस्तों, यह सकारात्मक भी हो सकती है और नकारात्मक भी हो सकती है। दोस्तों, विज्ञान का नियम यह है कि ऊर्जा को खत्म नहीं किया जा सकता। दोस्तों, विज्ञान के अनुसार ऊर्जा को बस परिवर्तित किया जा सकता है। दोस्तों, यही सिद्धांत लागू होता है जब हम किसी दूसरे व्यक्ति का सामान प्रयोग करने लगते हैं। किसी व्यक्ति की चीज़ें इस्तेमाल करने पर वह उसकी सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा भी अपने साथ लेकर आती है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वे कौन सी वस्तुएं हैं जो दूसरों को बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। दोस्तों, नंबर एक है शाम के वक्त ना दें प्याज और लहसुन। वास्तु में शाम के वक्त किसी को प्याज और लहसुन देना या किसी से लेना दोनों ही अशुभ माने गए हैं। ऐसा करने से आपके घर की बरकत चली जाती है और आर्थिक स्थिति खराब होने लगती है। दोस्तों, नंबर दो है रुमाल अपना ही सही। अक्सर देखने में आता है कि ध्यान किए बगैर लोग एक दूसरे का रुमाल प्रयोग कर लेते हैं। ऐसा करने से उन दोनों के बीच तनाव पैदा हो सकता है। दोस्तों, वहीं पैसों के नुकसान को भी झेलना पड़ सकता है। दोस्तों, नंबर तीन है धन ना दें उधार। सूर्यास्त के बाद कोई व्यक्ति यदि आपसे धन मांगे तो भूल कर भी उसे उधार ना दें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी आपसे नाराज हो सकती है। दोस्तों, नंबर चार है गहने ना करें प्रयोग। अक्सर देखने में आता है, खासतौर पर महिलाओं के साथ, कि अपनी पोशाक से मैच करते हुए गहने दूसरों के पहनने से परहेज नहीं करती हैं। वास्तु विज्ञान और chanakya neeti में इसे अशुभ माना गया है। ऐसा करने से न सिर्फ आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है बल्कि दूसरे गृह दशा आपको भी प्रभावित कर सकते हैं। दोस्तों, नमक से दोस्ती नहीं अच्छी। सूर्यास्त के बाद अगर कोई आपसे नमक मांगने आए तो सभ्य भाषा में इनकार करने में ही भलाई है। नमक उधार देने में आपके की घर की बरकत चली जाएगी, इसलिए भूलकर भी शाम के समय किसी को भी नमक उधार नहीं देना चाहिए। दोस्तों, अगला पॉइंट है पिन ना रखें किसी का। पिन एक ऐसी चीज़ है जिसे हम अक्सर दूसरों से मांगकर प्रयोग करने लगते हैं और वापस करना भूल जाते हैं। वास्तु के मुताबिक अगर किसी दूसरे का पिन लेकर इस्तेमाल करने के बाद ना लौटाया जाए तो पैसों की तंगी का कारण बन सकता है। दोस्तों, साथ ही इसके आपके मान सम्मान को भी ठेस पहुंच सकता है। दोस्तों, अगला पॉइंट है, हो सकते हैं असफल। घड़ी के बारे में कहा जाता है कि यह पहनने वाले पर अच्छा और बुरा प्रभाव डालती है। दूसरों की घड़ी पहनने से उस व्यक्ति की एनर्जी का असर हम पर भी पड़ सकता है। यहाँ तक कि असफलता और दुर्भाग्य का भी सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आने पर आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.